प्यारे बच्चों, इस क्वेश्चंस को दे सॉल्व करने से पहले या समझने से पहले थोड़ा सा जो चीज हम बता रहे हैं उस पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। ये क्वेश्चन दे रहा है, सिद्ध कीजिए कि बिंदु, सिद्ध कीजिए कि बिंदु इतना इतना से इतना और इतना से बिंदु इतना की दूरियां बराबर है। मतलब हम ये कहना चाह रहे हैं कि जैसे मान लेते हैं कि कोई व्यक्ति है, वह व्यक्ति जो है कि ए, ए है और एक व्यक्ति बी है। कोई कह देगा कि सिद्ध करिए जो है कि व्यक्ति ए और व्यक्ति बी से जो है कि सी की दूरी क्या है, बराबर है। मतलब ई कि ए से सी की जो जितना दूरी होगा उतना ही दूरी जो है कि बी से सी का भी होना चाहिए। मान लेते हैं कि यहां से यहां ई एक्स सेंटीमीटर होगा तो ई भी दूरी कितना होना चाहिए, एक्स सेंटीमीटर ही होना चाहिए। मतलब यह कि यहां पे ए सी के बराबर बी सी है, है ना, यहाँ पे ए सी के बराबर क्या है, बी सी है। मतलब ए सी के जितना दूरी है उतना ही बी सी का भी दूरी है, तो यह एक दूसरे के क्या होगा, बराबर होगा। तो वही यह प्रश्न में दे रहा है कि सिद्ध कीजिए कि बिंदु माइनस पांच दो और दस माइनस तीन से बिंदु पांच सात की दूरियां बराबर है। तब लिखेंगे हम लोग हल। माना कि बिंदु एम के निर्देशांक ये हो गया, एन के निर्देशांक इतना तथा पी के निर्देशांक इतना। तो अब देखिए कह रहा है ना कि इतना और इतना से इसकी दूरी बराबर है, तो एक बार इससे इसको निकालेंगे, एक बार इससे इसको निकालेंगे, एक दूसरे के क्या होगा, बराबर होगा। तो वही यहाँ पे हम लिखे हैं प्रश्न से, सिद्ध करना है कि बिंदु P से बिंदु M तथा N की, अ, दूरी समान है, इसलिए PM, देखिए यहाँ पे M, M P लिखिए तब या PM लिखिए तब। तो PM की दूरी निकालने पे हम एक साथ आराम से निकाल सकते हैं क्या क्या, जैसे एम पी, एम पी लिखिए तब या पीएम लिखिए तब, आ बराबर एन पी, ऐसे करके एक दूसरे के बराबर करिए या अलग अलग निकालिए। तो यहाँ पे अलग अलग निकाला गया है, थोड़ा सा ध्यान दीजिए। पीएम की दूरी निकालने पे तो पीएम बराबर, देखिए पी यहाँ है और एम कहाँ है, ऊपर में है, तो क्या हो जाएगा x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। तब हमें इसमें हम किए क्या है, एक्स टू, तो एक्स टू देखिए यहाँ पे हम यहाँ पीएम जो यहाँ पे लिखा गया हुआ है इसको आराम से लिख लीजिए एमपी, एमपी हो गया, या लिख सकते हैं एमपी, कोई दिक्कत नहीं है, पीएम लिखिए या एमपी लिखिए, x two minus x one लिखिए या, अ, x one minus x two का होल स्क्वायर लिखिए, सब पे उस पे उ, उसी से बनाइए, कोई दिक्कत उससे नहीं होने जा रहा है। तो x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। तो अब देखिए एमपी में देखिए एक बार ऊपर में एम यहाँ हो गया, पी यहाँ हो गया, तो एक्स वन वाई वन, अब पी में क्या हो जाएगा एक्स टू X two Y two हो जाएगा। तो यहाँ देखिए एक्स टू क्या है पाँच माइनस एक्स वन क्या है माइनस में पाँच तक घटा लिए और माइनस पाँच के एक्स स्क्वायर, अब ये प्लस के प्लस हो गया, और वाई टू क्या है सात, तो सात और माइनस वाई वन क्या हो गया दो, तो दो का होल स्क्वायर हो गया। तो ये क्या हो गया, एम पी लिखिए या पी एम लिखिए, दोनों बात सेम है। तो ये हो गया ये हो गया पाँच के पाँच और माइनस माइनस प्लस पाँच का होल स्क्वायर, और सात में से दो गया आ, क्या बचेगा पाँच का होल स्क्वायर, पाँच पाँच दस का होल स्क्वायर है पचास पच्चीस, दस के स्क्वायर कितना होता है सौ, और ये हो गया पच्चीस। अब ये हो गया, दोनों को जोड़ेंगे तो हो जाएगा कितना एक सौ पच्चीस। जब इसका गुणनखंड जब हम लोग तोड़ेंगे तो ये क्या आ जाएगा देख लीजिए एक बार, पाँच गुने पाँच गुने पाँच आ जाएगा। अब यही चीज हो जाएगा पाँच के स्क्वायर गुने पाँच, तो इसके स्क्वायर से इसका रूट क्या होगा खत्म हो जाएगा, तो पाँच बाहर चलेगा, रूट में फंस जाएगा रूट अंडर पाँच इकाइयाँ। उम्मीद है ये आया होगा समझ में। तो ये पीएम के हो गया। अब देखिए तो पीएम बराबर एनपी लिखे थे, तो अब लिखेंगे हम लोग एनपी लिखिए तब या पीएन लिखिए तब। अब हम क्या किए कि x two minus x one, अब एन और पी वाला में देखेंगे और उसी तरह से सबको बैठा करके क्या करेंगे, इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो सॉल्व करने के बाद क्या आया हमारा रिजल्ट, हमारा इसका भी रिजल्ट आया पांच रूट अंडर पांच इकाइयाँ। यहाँ पे नीचे लिख देंगे, यहाँ पी एम बराबर क्या हो जाएगा पी एन बराबर पांच रूट अंडर पांच इकाइयां हैं। अतः सिद्ध हुआ कि बिंदु P से बिंदु M तथा N की दूरी क्या है, बराबर है। उम्मीद है आप लोगों को समझ में आया होगा। अब हम लोग देखेंगे इसके बाद क्वेश्चन नंबर आठ। प्यारे बच्चों ये रहा क्वेश्चन नंबर आठ। पहले क्वेश्चन को समझते हैं। क्वेश्चन दे रहा है यदि ए और बी बिंदुओं के निर्देशांक क्रमशः a sine theta minus b cos theta और minus a cos theta b sine theta हो तो सिद्ध करिए कि, मतलब सिद्ध कीजिए कि ए ओ के स्क्वायर प्लस ओ बी के स्क्वायर बराबर a square plus b square, जहां ओ मूल बिंदु है। तो हम लोग जानते हैं कि मूल मूल बिंदु का निर्देशांक जीरो जीरो होता है। तो यहाँ पे लिखेंगे हल दिया गया है कि ए तथा बी बिंदुओं के निर्देशांक क्रमशः a sine theta minus b cos theta तथा minus a sine theta minus a cos theta b sine theta है, ठीक। इसलिए ए यहाँ ले लिए, बी यहाँ ले लिए, तो ए का निर्देशांक लिख लिए, बी का निर्देशांक लिख लिए। अब तथा ओ मूल बिंदु है, ओ मूल बिंदु है, इसलिए ओ के निर्देशांक क्या हो जाएगा, जीरो जीरो होगा। तो यहाँ स्ट्रक्चर में ध्यान दीजिए, मान लेते हैं कि मूल बिंदु कोई यहाँ पे है, ठीक, ओ है, तो ए का निर्देशांक जीरो जीरो हो जाएगा, ये हो जाएगा। अब हमको क्या करना, अब हमें ओ ए के स्क्वायर प्लस ओ बी के स्क्वायर बराबर प्रूफ करना है a square plus b square. मतलब यहां से देखिए ओ ए के स्क्वायर और प्लस ओ बी के स्क्वायर हमको प्रूफ कर देना है कितना, a square plus b square सिद्ध करना है। तो ये देखिए ये हो गया राइट हैंड, ये हो गया लेफ्ट हैंड। तो यहाँ पे लिख लिए L H S, left hand side बराबर ओ ए के स्क्वायर प्लस ओ बी के स्क्वायर। तो यहाँ ध्यान दीजिए, यहाँ ऊपर में ध्यान दीजिए, ये हम लेफ्ट हैंड साइड लिखे हैं ना, तो ओ ए के स्क्वायर प्लस ओ बी के स्क्वायर, तो ओ पहले बोल रहे हैं उसके बाद ये बोल रहे हैं, तो एक्स वन वाई वन ये हो जाएगा ओ ए के लिए, आ एक्स टू वाई टू ये हो जाएगा। फिर अब ओ बी के लिए तो एक्स वन वाई वन ये हो जाएगा, आ एक्स टू वाई टू ये हो जाएगा। तो वही हम यहाँ पे लिखे हैं ओ ए के स्क्वायर, तो ओ ए के स्क्वायर तो x two minus x one का होल स्क्वायर, तो एक्स टू ये है, एक्स वन जीरो है, वाई टू ये है, वाई वन जीरो है। तो हम यहाँ पे वही हम क्या किए फॉर्मूला लिख लिए। अब यहाँ फॉर्मूला पे पहले ध्यान दीजिए, ई ओ ए के लिए लिखे हैं ये पूरे फॉर्मूला, आ ई वाला ओ बी के लिए लिखे हैं पूरे फॉर्मूला। ये मत सोचिएगा कि ये और ये सेम है, दोनों को जोड़ करके दो कर दीजिए, two into x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, ये गलत हो जाएगा क्योंकि इसका x two, x two, x one, y two, y one अलग है और इसका अलग है, लेकिन ये, ये वाला लिखे हैं इसके लिए और ये वाला लिखे हैं इसके लिए। तो आप देखिए एक्स टू के जगह पे ए साइन थीटा और माइनस एक्स वन के जगह पे जीरो का whole square plus y two के जगह पे minus b cos theta, y one के जगह पे जीरो का होल स्क्वायर। उसी तरह से ओ बी में एक्स टू के जगह पे माइनस ए कॉस थीटा I x one के जगह पे जीरो था माइनस जीरो का होल स्क्वायर, वाई टू के जगह पे बी साइन थीटा आ माइनस वाई वन के जगह पे जीरो तो जीरो के होल स्क्वायर हो गया। अब देखिए जीरो घटाएंगे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तो ये बच गया ए साइन थीटा का whole square plus minus b cos theta का होल स्क्वायर प्लस के plus minus a cos theta का whole square plus b sine theta का होल स्क्वायर। स्क्वायर है तो दोनों पे है, a square sine square theta plus e minus गुने माइनस प्लस हो जाएगा तो b square cos square theta plus के प्लस ई माइनस गुने माइनस प्लस हो जाएगा a square cos square theta plus b square sine square theta. ये हो गया a square sine square theta plus b square cos square theta आ प्लस के प्लस ये हो गया a square cos square theta आ plus b square sine square theta, bracket से बाहर ले लिए। A square sine theta sine square theta आ ए वाला एगो यहाँ है a square cos square theta, तो a sine square theta a cos square theta, इसको इसको एक जगह लिख लिए। फिर b square cos square theta आ ये वाला b square sine square theta, तो b square sine square theta यहाँ सजा करके लिख लिए। अब इस दोनों में ये कॉमन है तो ले लिए, तो यहाँ बच गया साइन स्क्वायर थीटा, यहाँ बच गया कोस स्क्वायर थीटा, प्लस के प्लस इसमें इसमें दोनों में बी है तो बी स्क्वायर कॉमन ले लिए, तो यहाँ बच गया cos square theta plus sine square theta. तो ए स्क्वायर के स्क्वायर और sine square theta plus cos square theta बराबर हम लोग जानते हैं कि वन होता है, तो वन ले लिए प्लस के प्लस। अब देखिए यहाँ पे बी स्क्वायर यहाँ पे है तो बी स्क्वायर हो गया, आ cos square theta plus sine square theta formula होता है, याद रखिएगा, बराबर क्या होता है वन। आप sine square theta plus cos square theta बराबर वन लिखिए तब, चाहे cos square theta plus sine square theta बराबर वन लिखिए तब, दोनों बात क्या है बराबर ही होता है, है ना। तो ये हो गया ए स्क्वायर के स्क्वायर, ये पूरे का मान होता है एक, प्लस बी स्क्वायर के बी स्क्वायर पूरे का मान होता है वन। तो ये गुना करेंगे तो ए स्क्वायर ये हो गया बी स्क्वायर, यहाँ लिख देंगे, सीध हुआ। उम्मीद है आप लोगों को समझ में आया होगा। अब हम लोग देखेंगे इसके बाद वाले प्रश्न का हल।
ये रहा क्वेश्चन नंबर नौ के एक। पहले हम लोग क्वेश्चन को समझेंगे, उसके बाद इसके सॉल्यूशंस को देखेंगे। लिखा हुआ है यदि एक्स वाई की दूरी दो बिंदु एक दो और माइनस तीन चार से बराबर हो तो सिद्ध करिए कि two x minus y plus five बराबर जीरो होगा। इसलिए हम क्या किए कि माना कि बिंदु P के निर्देशांक एक्स वाई, इसको मान लिए बिंदु P है एक्स वाई, तथा Q के निर्देशांक वन टू और R का निर्देशांक क्या हो गया माइनस थ्री और फोर। तो दिया गया है कि बिंदु P की दूरियां बिंदु Q तथा R से, मतलब इसको Q लिए है इसको R लिए है, तो P की ही ना दूरियां क्या है बराबर है। तथा प्रश्नानुसार हमें सिद्ध करना है कि बिंदु P की दूरियां बिंदु Q तथा R से बराबर हो तो हो तो two x minus y plus five बराबर जीरो होना चाहिए। ये चीज हमको प्रूफ करना है। यानी कि पी क्यू मतलब यह हुआ कि पी क्यू बराबर क्या है पी आर है। अब जो है कि ऊपर में थोड़ा सा देखिए करा है ना कि P से या क्यू आर की बराबर है, तो एक बार निकालेंगे पी क्यू और फिर निकालेंगे पी आर। तो वह हम यहाँ पे लिखे हैं, यहाँ पे पी क्यू बराबर क्या है पी आर है, इसलिए पी क्यू तथा पी आर की दूरी निकालने पर, अब देखिए ये दोनों बराबर है तो पी क्यू बराबर कर दिए पी आर। तो अब हमको करना क्या है कि पी वाला जो बिंदु है, यहाँ पे एक बार थोड़ा सा ध्यान दीजिए, पी का क्या है या जो निर्देशांक जो है वो एक्स वाई है, एक्स वाई है। क्यू का क्या निर्देशांक ऊपर में लिखा गया हुआ है वन टू है, और आर का क्या है, आर का है हमारा माइनस थ्री और फोर है, यही ना है। तो हमको पी क्यू निकालना है पहले, पी क्यू, तो पी यहाँ है क्यू यहाँ है, तो एक्स टू क्या हो जाएगा हमारा वन हो जाएगा, एक्स वन क्या हो जाएगा एक्स हो जाएगा, तो ये x two minus x one का होल स्क्वायर मतलब क्या हो जाएगा एक्स टू के जगह पे वन है तो वन माइनस एक्स का whole square plus y two minus y one, तो वाई टू टू हो जाएगा और वाई वन वाई हो जाएगा, तो टू माइनस वाई का होल स्क्वायर हो जाएगा बराबर। हमको पी आर निकालना है, तो पी देखिए यहाँ है और आर कहाँ है यहाँ है, तो एक्स टू माइनस तीन हो जाएगा और एक्स वन जो है वो क्या हो जाएगा एक्स हो जाएगा, तो माइनस तीन माइनस एक्स का होल स्क्वायर। तो यहाँ देखिए माइनस तीन माइनस एक्स का होल स्क्वायर प्लस के प्लस हो गया, ओकरा बाद क्या हो जाएगा y two minus y one, तो वाई टू के जगह पे चार है और वाई वन के जगह पे वाई है, तो चार माइनस वाई का होल स्क्वायर हो गया। अब हम करेंगे क्या यहाँ पे, ये हो गया ए माइनस बी के होल स्क्वायर पे इसको तोड़ देंगे, तो a square minus two a b plus b के जगह पे एक्स है तो एक्स एक्स स्क्वायर प्लस के प्लस, फिर इसको ए माइनस बी के होल स्क्वायर पे तोड़ेंगे तो a square minus two a के जगह पे टू है तो टू, बी के जगह पे वाई है तो y, two a b plus b square, तो बी के जगह पे वाई है तो वाई का स्क्वायर हो गया। इसको भी क्या है, अब यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान दीजिए, इसको ए ले लेंगे, ये पूरे को ए ले लेंगे, अब माइनस बी के होल स्क्वायर पे, तो a square minus two a और बी के बी या प्लस बी स्क्वायर के बी स्क्वायर, फिर प्लस के प्लस हो गया, इसको भी a square minus two a और बी के जगह पे वाई है तो वाई या प्लस बी स्क्वायर के बी स्क्वायर हो गया। अब हम करेंगे क्या, यहाँ देखिए ई ई हो गया।
यहाँ पे जब सॉल्व हम करेंगे इसको तो क्या आ जाएगा, सो थोड़ा सा ध्यान दीजिए, एक के स्क्वायर है तो एक के स्क्वायर को तोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे ये स्क्वायर देने की जरूरी नहीं है, ये हो जाएगा हमारा एक हो जाएगा, एक का चार यहाँ हो गया पाँच, माइनस टू एक्स है तो माइनस टू एक्स हो गया, माइनस फोर वाई है तो माइनस फोर वाई हो गया, उसके बाद जो है कि प्लस एक्स एक्स स्क्वायर और प्लस वाई स्क्वायर, तो ये बचा सो लिख दिए। अब यहाँ पे देखिए नौ हो गया, तीन तिहाई नौ प्लस में हो जाएगा, माइनस गुने माइनस प्लस होता है नौ, और यहाँ पे चार चौका सोलह, तो कितना हो जाएगा सोलह नौ यहाँ पच्चीस हो गया, और छः एक्स तो छः एक्स माइनस आठ वाई तो माइनस आठ वाई प्लस एक्स एक्स स्क्वायर तो x x square plus y square तो वाई स्क्वायर हो गया। अब यह रूट से दोनों तरफ है ना, या रूट से रूट खत्म हो जाएगा, ऐसे आप खत्म कर दीजिए तब, चाहे दोनों तरफ वर्ग करने पर, दोनों तरफ वर्ग करिएगा, बात सेम है, तो दोनों का रूट क्या होगा, खत्म हो जाएगा। तो खत्म हो जाएगा तो ऊपर में जो चीज है उसको हम इधर भी लिख लिए, इधर भी लिख लिए। अब देखिए यहाँ पे देखिएगा, ध्यान दीजिएगा, ये प्लस में एक्स स्क्वायर है, इधर भी प्लस में है, तो इक्वल टू को पार कर करके इधर आता तो सट जाता। ये मजबूरी है कि काट करके आप लोग को दिखाना पड़ता है समझने के लिए, लेकिन काटा जाता नहीं है। देखिए यहाँ ये प्लस में है ना, आई भी प्लस में इधर आता था माइनस में हो जाता था, ये सट जाता, काटा नहीं जाता है इस चीज को, है ना। अब यहाँ वाई है प्लस में वाई एक्स स्क्वायर, यहाँ भी है प्लस में वाई एक्स स्क्वायर, तो इधर आता था माइनस में हो जाता तो सट जाता। अब यहाँ बच गया पांच minus two x minus four y, इधर बच गया पच्चीस प्लस छह एक्स और माइनस आठ वाई। तो अब थोड़ा सा इसी चीज को जो बच गया इसको थोड़ा सा हम ऊपर में लिए हैं, तो थोड़ा सा ध्यान जो है कि दीजिएगा, ऊपर में हम बता रहे हैं, थोड़ा सा देखिएगा अब ऊपर में। हाँ तो प्यारे बच्चों, ये रहा क्वेश्चन नंबर नौ का दो। पहले क्वेश्चंस को हम लोग समझ लेते हैं। दिया है एक्स और वाई के बीच एक संबंध ज्ञात करिए ताकि बिंदु पी एक्स वाई बिंदुओं ए सात एक और बी तीन पांच से समदूरस्थ हो। समदूरस्थ का मीनिंग होता है समान दूरी पे स्थित, है ना। समदूरस्थ के मतलब होता है समान दूरी पे स्थित। जैसे हम अगर हम बात करें कि यहाँ पे ए है, यहाँ पे बी है और यहाँ पे सी है, इसकी दूरी अगर मान लेते हैं कि 10 सेंटीमीटर है इस दोनों के बीच की दूरी, और इसके इसके बीच की भी दूरी जो है कितना है 10 सेंटीमीटर बाई मान लेते हैं, तो ए बी के समदूरस्थ है कौन, ए सी। ए सी मतलब क्या है, दोनों समान दूरी पे क्या है वो स्थित है। अगर हम बात करें A B, B C, C C D, इस सब की अगर बात करें कि सब के बीच की दूरी अगर पचास पचास सेंटीमीटर है, सब सब जो है कि एक दूसरे के क्या है समदूरस्थ है, माने समान दूरी पे स्थित है, है ना। तो याद रखिएगा कि समदूरस्थ, समदूरस्थ जो शब्द है इसका अर्थ होता है समान दूरी पे स्थित होना, इस मतलब इसका मीनिंग होता है समदूरस्थ का। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं हल दिया गया है पी के निर्देशांक एक्स वाई, ए के निर्देशांक सात एक और बी के निर्देशांक तीन पाँच। तो प्रश्न से x तथा y के बीच एक संबंध ज्ञात करना है ताकि बिंदु P माने एक्स वाई, बिंदु y इतना और इतना से समदूरस्थ है। तो हम क्या करेंगे, मतलब जितना P A की दूरी होगा उतना ही दूरी PB की होगा, PB का। तो हम यहां लिख लेंगे PA बराबर PB। देखिए पी ए बराबर क्या हो जाएगा, पी बी। तो हम फार्मूला हम लोग दूरी सूत्र जानते हैं कि x two minus x one का होल स्क्वायर और plus y two minus y one का होल स्क्वायर, ये पी ए के लिए हुआ। अब पी बी के लिए क्या हुआ, ये इसको हम लोग चाहे तो हम लोग आगे करके भी लिख सकते हैं। देखिए यहाँ पी ए हो गया और यहाँ पे पी बी हो गया। पी बी के लिए हम लोग ये फार्मूला को क्या किए हैं, लिख लिए हैं। तो पी ए वाला निर्देशांक को हम यहाँ पे बैठाए हैं, एक्स टू के जगह पे सात है, एक्स वन के जगह पे एक्स है, वाई टू के जगह पे एक है और वाई वन के जगह पे क्या है, वाई है, तो वाई बैठा लिए। अब देखिए पीबी, पीबी के लिए जो है कि क्या है, एक्स टू तीन है तो तीन माइनस एक्स का होल स्क्वायर और प्लस पांच माइनस वाई का होल स्क्वायर हो गया। दोनों तरफ वर्ग करने पे, वर्ग ना भी करेंगे तो रूट से रूट ये खत्म हो जाएगा, या वर्ग करने पे रूट क्या होगा, ये दोनों साइड का खत्म हो जाएगा। यहाँ पे बच गया सात माइनस एक्स का होल स्क्वायर प्लस एक माइनस वाई का होल स्क्वायर, यहाँ बच गया तीन माइनस एक्स का होल स्क्वायर और प्लस पांच माइनस वाई का होल स्क्वायर। अब इसको ए माइनस बी के होल स्क्वायर पे तोड़ेंगे तो A square minus two A B plus, अब बी के जगह पे एक्स है तो एक्स स्क्वायर, ये प्लस के plus A square minus two A B आ प्लस बी स्क्वायर के जगह पे क्या है, बी के जगह पे वाई है तो वाई का स्क्वायर हो गया। अब यहाँ पे भी देख, देख लेंगे A square minus two A B के जगह पे एक्स है तो एक्स प्लस बी स्क्वायर माने एक्स स्क्वायर, फिर ये वाला को तो ए स्क्वायर प्लस दे करके ये वाला प्लस हो गया, A square minus two, A के जगह पे पाँच है तो पाँच, बी के जगह पे वाई है तो वाई और प्लस बी स्क्वायर यानी कि वाई का एक्स स्क्वायर। अब देखिए यहाँ पे सत सत्तर उनचास अब माइनस सात दूना चौदह एक्स अब प्लस एक्स एक्स स्क्वायर अब प्लस एक के स्क्वायर एक माइनस टू वाई और प्लस वाई स्क्वायर के वाई स्क्वायर, ये तीन तिहाई नौ माइनस तीन दूना छः एक्स और प्लस एक्स स्क्वायर के एक्स स्क्वायर पचास पच्चीस माइनस के माइनस दो पचे दस वाई और प्लस वाई स्क्वायर के वाई स्क्वायर, ये प्लस में वाई स्क्वायर है, इधर इधर आता था माइनस में हो जाता इसलिए इससे सज जाता था ये कट गया। फिर देखिए एक्स स्क्वायर यहाँ प्लस में है, यहाँ भी प्लस में है, इधर आता था माइनस में हो जाता था इससे सद गया ये। अब बच गया क्या, सो देखिए उनचास आ एक पचास आ माइनस चौदह एक्स आ माइनस दो वाई, अब बराबर देखिए नौ आ पच्चीस चौंतीस आ माइनस छः एक्स आ माइनस दस वाई, ये हो गया। अब ये पचास के पचास हो गया, आ ये प्लस में चौंतीस है आता माइनस में, माइनस चौदह एक्स से चौदह एक्स, आ उधर ये कथी में था एक्स माइनस में था, इधर प्लस प्लस में हो गया छः, आ ये माइनस दो वाई के दो वाई, उधर में दस वाई कर्जा में है मतलब माइनस में है तो इधर आएगा तो प्लस में हो गया दस वाई हो गया। अब देखिए ये चौंतीस गया तो सोलह प्लस में बचा, आ माइनस आठ एक्स बचा, आ माइनस सॉरी प्लस में बचा यहाँ पे देखिए ये माइनस दो वाई है, और प्लस में क्या है यहाँ पे हमारा ये दस वाई है तो दो को सधा तो यहाँ पे प्लस में आठ वाई हमारा क्या हुआ बच गया। तब हम क्या करेंगे यहाँ पे ये हो गया हमारा आठ, हम इसमें से कॉमन ले लेंगे तो आठ दूना सोलह आ प्लस गुने माइनस यानी कि माइनस आठ में एक से करेंगे तो एक्स आ जाएगा, और ये प्लस में, और यहाँ प्लस, यहाँ प्लस में ही होगा, प्लस में इस प्लस से गुना करेंगे तो आठ वाई हो जाएगा यहाँ पे, अब बराबर जीरो के जीरो। अभी टू हो गया, माइनस एक्स हो गया, और ये प्लस क्या हो गया, वाई हो गया, बराबर क्या हो गया, जीरो। हम लोग अब इधर हम लोग क्या करेंगे, इसको हम लोग यहाँ पे लिख लेंगे इसको। अब देखिए हम किए क्या है यहाँ पे थोड़ा सा जो है, हाँ तो ये देखिए two minus x plus y बराबर जीरो हो गया। अब हम क्या किए कि माइनस एक्स के माइनस एक्स, आई प्लस में वाई है तो प्लस में वाई, आई प्लस में दो था उधर गया तो माइनस में दो हो गया। अब यहाँ बच गया, इसको हम क्या किए कि पहले लिख लिए, इसको इधर लिख दिए, अब माइनस दो के माइनस दो, अब हम माइनस कॉमन ले लिए, माइनस में प्लस से गुना करेंगे तो माइनस एक्स, माइनस में माइनस से करेंगे तो प्लस, अब वाई के वाई हो जाएगा बराबर माइनस दो के माइनस दो। अब ये वाला माइनस से ये वाला माइनस कर जाएगा, यहाँ बच जाएगा एक्स माइनस वाई बराबर क्या बच गया दो, नीचे लिख देंगे अतः एक्स तथा वाई में यही संबंध है। उम्मीद है आप लोग को समझ में आया होगा। अब जो है कि इसके बाद वाला प्रश्न को जो है प्रश्न का हल हम लोग देखेंगे।